नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 4 मई 2023 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है गुरुवार का है, शोभन नाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, वसंत ऋतु है, वैशाख महीना है, शुक्ल पक्ष की चौदहवीं तिथि है, नक्षत्र चित्रा है, योग वज्र है, दिन का जो करण है वह ग्रह है और जो रात का करण है वह वनी है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर आठ मिनट से लेकर दस बजकर छियालीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजे से लेकर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर दो बजकर दो मिनट से लेकर तीन बजकर चालीस मिनट तक और यमगंड काल प्रातः पाँच बजकर बावन मिनट से लेकर सात बजकर तीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उस प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा कन्या राशि में भ्रमण करेगा। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा तुला राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा शुक्र के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है, गुरु के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज के दिन शुक्र और नेपच्यून का केंद्र योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। तृतीय भाव में से शुक्र के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है। आप एक राशि में स्थित गुरु के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके तृतीय भाव में से शुक्र के साथ आपके व्यय भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज के दिन आपके वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आने वाले दो से तीन दिनों में नहीं लेना। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उसके उनके स्वास्थ्य के बारे में समस्या आने वाले दो से तीन दिनों में हो सकती है, कुछ कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो सकती है, लेकिन कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा। आपके द्वितीय भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके द्वितीय भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके लाभ भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। सुबह के बाद का समय उसमें आपके कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट वगैरह होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा।
कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद ये चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। आप ही के राशि में स्थित शुक्र के साथ ये चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। उस प्रकार आप ही के राशि में से शुक्र के साथ दशम भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। सुबह के बाद का जो समय है उसमें आप आपके जो आपके जो रिलेशनशिप में व्यक्ति होंगे उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। खास करके अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण जो ट्रांजैक्शन है, खास करके फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, उसमें के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके रिलेशनशिप में जो व्यक्ति होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। आपके व्यय भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दशम भाव में स्थित गुरु के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित नेपच्यून के साथ व्यय भाव का जो शुक्र है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। हालांकि घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में पैसे के ट्रांजैक्शन के बारे में थोड़ा आपको सतर्क रहना होगा। जो भी आपका कार्य क्षेत्र वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों के लेकर तकरार आज के दिन होने की संभावना थोड़ी ज़्यादा बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा। लाभ भाव में स्थित शुक्र के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है। भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। अष्टम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ लाभ भाव का जो शुक्र है वह केंद्र योग करने जा रहा है। सुबह के बाद का जो समय है उसमें बहुत ही ज़्यादा आप एक्टिव नजर आओगे। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप हाथ में ले सकते हो और वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। उसी प्रकार आज के दिन आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा एग्जॉस्ट हो सकते हैं। आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम बिल्कुल नहीं करना, खास करके जो भी आपके कार्य क्षेत्र से रिलेटेड है वो। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा। दशम भाव में स्थित शुक्र के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है। अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। उस प्रकार आपके दशम भाव में से शुक्र के साथ आपके सप्तम भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके सुबह के बाद का जो समय है उसमें कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए नजर आएंगे। उस प्रकार कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह भी आएंगे जो कि आपके इन्वेस्टमेंट के बारे में होंगे।
स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा आने वाले दो से तीन दिनों में। पैसे के मामला में या फिर आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के मामले में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और, और आप ही के और सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके राशि में भ्रमण करेगा। आपके भाग्य भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। सप्तम भाव में से गुरु के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। भाग्य भाव में से शुक्र के साथ षष्ठ भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। सुबह का बात करें समय उसमें आप बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील करोगे। कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, कुछ अच्छी इंट्यूशंस वगैरह भी आ सकती है। आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। आपके अष्टम भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। इस प्रकार आपके पंचम भाव में से नेपच्यून के साथ आपके भाग्य आपके षष्ठ अष्टम भाव का जो शुक्र है वह केंद्र करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में से चंद्रमा के साथ आपके षष्ठ भाव का जो गुरु है वह प्रतियोग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज का जो दिन है घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, थोड़ा स्ट्रेस आ सकता है, लेकिन आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आने वाले दो से तीन दिनों में वैवाहिक जोड़ीदार उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद ये चंद्रमा आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा। सप्तम भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। उस प्रकार आपके चतुर्थ भाव में से नेपच्यून के साथ आपके सप्तम भाव का जो शुक्र है वह केंद्र करने जा रहा है। पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ आपके लाभ भाव का जो चंद्रमा है वह प्रतियोग करने जा रहा है। दोपहर सुबह के बाद का जो समय है उसमें आपको उसमें आपके जो मित्र परिवार होंगे उनके साथ मुलाकात हो सकती है, कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, पैसे के मामला में भी कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, लेकिन आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद ये चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा। आपके षष्ठ भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। चतुर्थ भाव में से गुरु के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में से शुक्र के साथ तृतीय भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग हैं उनसे आज आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। आपके काम की सराहना भी हो सकती है। कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलते हुए नजर आएंगे। अगर आप जॉब ले सकते तो जॉब वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर मिसअंडरस्टैंडिंग होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा। आपके पंचम भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। तृतीय भाव में से गुरु के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। द्वितीय भाव में से नेपच्यून और पंचम भाव में से शुक्र परस्पर केंद्र योग करने जा रहा है। सुबह के बाद का जो समय है वो बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं। जो भी आप हा, काम हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। आपका कॉन्फिडेंस काफ़ी अच्छा देखा जा सकता है। उसी प्रकार अगर, अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ भी आपकी हाथ में बहुत अच्छी देखी जाएगी। नई नई रिलेशनशिप बनानी है तो भी आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम नहीं करना। आज का दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। मीन राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। सुबह नौ बजकर बीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। आपके चतुर्थ भाव में से चतुर्थ भाव में से शुक्र के साथ केंद्र करने जा रहा है। द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। और आपके राशि में स्थित नेपच्यून के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो शुक्र है वह केंद्र करने जा रहा है। दोपहर तक सुबह के बाद का जो समय है उसमें आपको आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, लेकिन स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में घर के जो महिला सदस्य रहेंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। थोड़ा सा चौकन्ना रहना, अलर्ट रहना आवश्यक होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 4 मई 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपका राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।